We just had an interesting and amazing uh, town hall, uh, जहाँ पे समाज के अलग अलग तबकों से, अलग अलग हिस्सों से बहुत सारे लोग आए थे। यहाँ पे स्टूडेंट्स थे, स्टूडेंट्स यूनियन के प्रतिनिधि थे, यहाँ पे मिड डे मील वर्कर्स की तरफ से, उनके संगठन की तरफ से लोग आए हुए थे, यहाँ पे डिब्रूगढ़ बार एसोसिएशन की तरफ से लोग आए हुए थे, यहाँ पे टीचर्स थे, यहाँ पे फार्मर्स थे, यहाँ पे आदिवासी स्टूडेंट्स यूनियन के प्रतिनिधि थे। तो समाज के हर हिस्से से, लगभग हर हिस्से से यहाँ पे प्रतिनिधि आए हुए थे और वे सभी लोग अरविंद केजरीवाल जी की नीतियाँ, दिल्ली का गवर्नेंस मॉडल, ये सब कुछ जानने के उद्देश्य से आए थे। बहुत अच्छा लगा उन सभी लोगों के साथ इंटरेक्ट करके। हम और हमारे साथ डिब्रूगढ़ से आम आदमी पार्टी के सांसद प्रत्याशी मनोज जी भी यहाँ पे उपस्थित थे। उनके बहुत सारे सवाल थे दिल्ली के एजुकेशन सिस्टम को लेकर, वहाँ के हेल्थ सिस्टम को लेकर, दिल्ली के अंदर स्पोर्ट्स को लेकर क्या पॉलिसीज़ हैं, दिल्ली के अंदर स्कूलों में जो शानदार बदलाव हुए वो कैसे हुए, सरकारों ने वो कैसे मुमकिन किया, यहाँ का जो वर्किंग क्लास है वो इंटरेस्टेड था इस बात को जानने में कि वहाँ स्किल्ड अनस्किल्ड लेबर जो है, जो वर्किंग क्लास है, उनके वेजेस किस तरह से हैं, क्या वहाँ पे कोई सीवियर डिस्पैरिटी है क्या। तो इन तमाम सवालों के ऊपर ऊपर जो है बहुत अच्छे अच्छे लोगों ने सवाल किए। सवाल बहुत जेन्युइन थे और हम सब ने बहुत धैर्य से उनका जवाब दिया। लोग बहुत खुश थे इंटरेक्ट करके दिल्ली के गवर्नेंस मॉडल से, अरविंद केजरीवाल जी की नीतियों से, और सबने एक स्वर में इस बात को दोहराया है कि हम भी चाहेंगे कि, कि बदलाव के जिस रास्ते पर दिल्ली चली पहले, उसके बाद पंजाब चला, अरविंद केजरीवाल जी का जो दिल्ली का मॉडल है वो वहाँ से चल के आसाम भी पहुँचे। आसाम की जनता भी दिल खोल के बाहें फैला के उन नीतियों का और अरविंद केजरीवाल जी की विचारधारा का स्वागत करना चाहती है। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आसाम की जनता की ऐसी अपेक्षाओं पर हम खरा उतरें। शुरुआत के तौर पे हमने डिब्रूगढ़ में आने वाले लोकसभा चुनाव के मद्देनजर डिब्रूगढ़ में और सोनितपुर में दो प्रत्याशी दिए हैं। यहाँ से मनोज जी हैं, वहाँ से कौंडिन्या जी हैं, और ये दोनों लोग अरविंद जी केजरीवाल जी के सिपाही के तौर पे उनकी गारंटीज को लेकर जनता के बीच आज से आना शुरू करेंगे। हमें उम्मीद है अरविंद केजरीवाल जी की कभी ना असफल होने वाली, कभी ना खाली जाने वाली जो गारंटीज हैं उनको जनता सुनेगी, समझेगी और हमेशा की तरह विश्वास करेगी। विश्वास करके इन साथियों को अपने जनादेश से आगे लेकर आएगी, संसद में भेजेगी और अपने अपने लोकसभा क्षेत्रों को तरक्की के रास्ते पर लेकर जाएगी। देखिए, गठबंधन को निभाने की जिम्मेदारी, एकता की जिम्मेदारी, एकजुट रहने की जिम्मेदारी किसी एक आदमी, एक राजनीतिक दल की अगर होगी तो कभी भी सफल नहीं होगी। आज इंडिया गठबंधन सफलतापूर्वक आगे बढ़ रहा है, इंडिया गठबंधन मार्च ऑन कर रहा है, तो इसलिए कर पा रहा है कि इंडिया गठबंधन के जितने भी पार्टनर्स हैं, जितने भी एलाइज हैं, उन सब ने इस बात की ज़रूरत को समझा कि अगर भारतीय जनता पार्टी केंद्र की सरकार में बनी रही तो बाबा साहब का लिखा हुआ संविधान नहीं बचेगा, यह देश नहीं बचेगा, इस देश के अंदर लोकतंत्र नहीं बचेगा। इस भाव से ओतप्रोत होकर वे सारे इकट्ठा हुए। अगर वो अपने लोकल पॉलिटिकल इंटरेस्ट को प्रिजर्व करने में लगे रहते, profit and local profit and loss को कैलकुलेट करते रहते, तो इंडिया अलायंस कभी बन ही नहीं पाता। मुझे लगता है कि यहाँ भी वो सोच होती तो शायद यहाँ भी विपक्ष के वोटों को भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जो वोट है उनको एकजुट रखा जा सकता था, बट चूंकि अब वो नहीं हो पाया, उस एक पड़ाव से, उस एक माइलस्टोन से हम थोड़ा सा आगे निकल आए हैं, तो अब जनता के ऊपर जिम्मेदारी है। मुझे पूरा विश्वास है कि इस इलाके की जनता, डिब्रूगढ़ की जनता, सोनितपुर की जनता, आसाम की जनता इस बात को समझेगी कि कितना ज़रूरी है भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बेदखल करना। वो बेदखल अगर नहीं हुई तो लोकतंत्र बेदखल हो जाएगा, संविधान बेदखल हो जाएगा।